आज हम बात करेंगे आप स्टडी सेंटर ऑनलाइन कैसे चेंज करवा सकते हैं। इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टडी सेंटर चेंज करवाने के लिए पहले आपको स्टूडेंट पोर्टल पर आना होगा। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आने के बाद अगर आपका अकाउंट यहाँ पर बना हुआ है तो यहाँ पर यूजर नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर लिखेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। और अगर आपका अकाउंट नहीं बना हुआ है तो पहले यहाँ पर आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, यानी कि अकाउंट क्रिएट करना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना तीन डिटेल्स देना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आप अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, और फिर आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर डालेंगे। फिर यहाँ पर आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर लिखेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे और फिर ऐसा पेज आ जाएगा। जो भी आपका रजिस्टर ईमेल आईडी है और मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा। कोई भी ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद यहाँ आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको पासवर्ड बनाने के लिए बताया जाएगा। यहाँ पर एक आप कोई भी पासवर्ड बनाएंगे, जो पासवर्ड आप यहाँ पर डालेंगे वही आप यहाँ पर डालेंगे और पासवर्ड को डालने के बाद यहाँ आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। फिर ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको बताया जाता है you can log in now, यानी कि आपका अकाउंट बन चुका है। उसके बाद यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, जो पासवर्ड आपने बनाया है यहाँ पर डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अकाउंट लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्विसेज का, इस पर आप क्लिक करेंगे। और अगर आप इस चीज़ को मोबाइल में करते हैं तो मोबाइल में भी आपको सेम यही ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको सर्विसेज का ऑप्शन नहीं मिलता है तो मोबाइल में आपको कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ पर आपको मेन्यू पर क्लिक करना होगा, यानी कि मेन्यू पर क्लिक करते ही जो बाकी का चीजें है ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टडी सेंटर चेंज रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप में भी आपको सेम ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा study centre change request, click here, इस पर आप क्लिक करेंगे। अभी आपका जो भी स्टडी सेंटर है यहाँ पर उसका कोड और नाम आपको बताया जाता है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टडी सेंटर चेंज रिक्वेस्ट। अगर आपको स्टडी सेंटर चेंज करवाना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको बताया जाता है कि अभी आपका क्या स्टडी सेंटर है। स्टडी सेंटर को चेंज करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टडी सेंटर का कोड और नाम बताया जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान इतना रखना है कि अभी आपका जो भी रीजनल सेंटर है, जैसे कि इनका रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री नारायणा है, तो दिल्ली थ्री रीजनल सेंटर के अंतर्गत जितने भी कॉलेज आते हैं उन्हीं का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, यानी कि स्टडी सेंटर का नाम आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा। इसमें से अगर आप कोई भी स्टडी सेंटर चाहते हैं यानी कि नया स्टडी सेंटर चाहते हैं तो आपको यहीं से सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि इनका अभी जो है भगिनी निवेदिता कॉलेज है और इन्हें जो है आर्यभट्ट कॉलेज करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप नया स्टडी सेंटर सेलेक्ट करते हैं फिर यहाँ आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। सबमिट पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपको बताया जाता है रिक्वेस्ट सेव्ड सक्सेसफुली, यानी कि आपने जो स्टडी सेंटर चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। और यहाँ पर आप एक्शन में देख सकते हैं पेंडिंग रिक्वेस्ट फाउंड, यानी कि स्टडी सेंटर चेंज करने के लिए जो आपका रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। और अगर आपको चेक करना है कि आपका स्टडी सेंटर चेंज हुआ है या फिर नहीं तो उसके लिए आपको फिर से यहीं पर क्लिक करना होगा, फिर आपको यहीं पर क्लिक करना होगा, फिर ऐसा पेज ओपन होकर के आ जाएगा और यहीं पर आपको स्टेटस बताया जाता है कि ये जो है चेंज हुआ है या फिर नहीं। तो इस तरीके से आप स्टडी सेंटर चेंज करवाने के लिए जो रिक्वेस्ट है इसको सबमिट कर सकते हैं। लेकिन मुझे यहाँ पर अभी कोई भी स्टडी सेंटर चेंज करने का रिक्वेस्ट सबमिट नहीं करना है, मैंने आपको सिर्फ प्रोसेस बताया है। तो यहाँ पर आपने जो रिक्वेस्ट सबमिट किया है इसको आप कैंसिल भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा कैंसिल चेंज रिक्वेस्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है रिक्वेस्ट कैंसल्ड सक्सेसफुली और स्टेटस में भी यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपने खुद ही इसको कैंसिल किया है। और इसके अलावा अगर आप यहाँ ऑनलाइन रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं स्टडी सेंटर चेंज करने के लिए, लेकिन आपका रिक्वेस्ट जो है सबमिट तो हो जाता है लेकिन चेंज नहीं होता है, काफ़ी दिन हो जाता है, लेकिन स्टेटस में यहाँ पर आपको पेंडिंग रिक्वेस्ट बताया जाता है, तो ऐसे में आपका जो स्टडी सेंटर है वो ऑनलाइन चेंज नहीं होगा। इसके लिए आपका जो भी रीजनल सेंटर है रीजनल सेंटर पर आपको जाना होगा और फिर वहां पर आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना होगा, फिर जो आपका स्टडी सेंटर है वो चेंज हो जाएगा। और जब सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा तो जो आपका स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल है यहाँ पर नए स्टडी सेंटर का कोड मेंशन कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप स्टडी सेंटर चेंज करवाने के लिए जो रिक्वेस्ट है इसको सबमिट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।